सो, uh, हमने जो है वो right side div right side की जो हमारे पास डिव है वो हमने क्रिएट कर ली है और उसके अंदर एक सेक्शन की डिव हमने क्रिएट की है। तो इस सेक्शन के डिव के अंदर हम जो है बेसिकली वो ये करेंगे कि अंदर कुछ इसके जो हमारे पास चीज़ें हैं जस्ट लाइक ये वाली डिव है सेक्शन की, ये क्रिएट करेंगे। और उसके लिए सबसे पहले हम ये कर लेते हैं कि इसके अंदर एक आइकन जो है वो डिक्लेयर करते हैं, जिसकी अब ये कह सकते हैं कि class F A S F A dash B O X, मतलब ये उसका बॉक्स है, आइकन है बी ओ। हम इसको क्लास एक डिफाइन करते हैं फॉर सेपरेशन आल्सो कि हमने वो इम्प्लीमेंटेशन जो फर्दर करनी है वो अलग से एक कर सकते हैं, कर सकें। तो इसको आप पैराग्राफ हमने आगे एक देना है तो आप पैराग्राफ दे दें, तो पैराग्राफ हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। बेसिकली लिखा क्या हुआ है, चलिए यही इसी चीज़ को मैं कॉपी कर लेता हूँ, कोई और चीज़ नहीं मैं लेता, मतलब फर्दर लिखता नहीं हूँ। आप भी अगर कोई भी बंदा अपनी मर्ज़ी से जो भी टेक्स्ट लिखना चाहे पैराग्राफ के अंदर वो लिख सकता है। और हमने इसको क्लास दे देते हैं एक और पैरा वन के नाम से, क्योंकि इसकी प्रॉपर्टीज़ भी हमने डिफरेंट रखनी है। तो उसके बाद हम जो उनसे फिर आ, हमारे पास एक इमेज है, I am sorry not the exactly here, हमारे पास एक इमेज है जो कि बैकग्राउंड में हमारे पास आएगी बेसिकली। असल में अगर आप ये देखें ये बैकग्राउंड के ऊपर डिव बनी पड़ी हुई है, ये बैकग्राउंड इमेज है, उस बैकग्राउंड इमेज के ऊपर ये डिव आई हुई है। तो मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड इमेज जो है वो यहाँ पे यूज़ करना है। तो उसके लिए हमारे पास जो है स्टूडियो दिस वन, ये वो बैकग्राउंड इमेज है, इस इसको हम यूज़ करेंगे। तब जाके अगर मैं रीनेम कर दूं, अगर यहाँ से इसको कॉपी कर लूँ, स्केप कर देते हैं, सोर्स में आप इसको पेस्ट कर दें, डॉट जे पी जी कर दें, इसको जे पी जी कर दिया और इसको मैंने एक और आल्सो क्लास दे दी आई एम जी बिग के नाम से, मतलब ये हमारे पास डेस्कटॉप स्क्रीन की जो इमेज है वो उससे उससे रिलेटेड है, तो इसलिए मैंने आई एम जी बिग का नाम इसको दिया। तो चलते हैं अब इसकी CSS की तरफ। तो CSS में जाके सबसे पहले तो सेक्शन को जो है हम वो प्रॉपर्टीज़ देते हैं। तो सबसे पहले तो सेक्शन हमारे पास आ गया, सेक्शन में हमारे पास क्या है, विड्थ हंड्रेड परसेंट, और जो बैकग्राउंड कलर है हमारे पास वो है hash F two F four F four, this is the one. ये हमारे पास बैकग्राउंड कलर है बेसिकली। और सेक्शन के अंदर हमने एक आइकन डिफाइन किया है, एक पैराग्राफ डिफाइन किया है और एक इमेज बैकग्राउंड डिफाइन की है। तो सबसे पहले तो हम सेलेक्टर यूज़ करते हैं और आइकन की क्लास को यहाँ पर लाकर कॉपी पेस्ट करते हैं। यहाँ से कॉपी किया ताकि प्रॉपर्टीज़ देने में या उसके नाम एक्यूरेटली उसका नाम आ सके। फ्लोट लेफ्ट कर देते हैं इसको, एक प्रॉपर्टी देते हैं फ्लोट लेफ्ट की। मार्जिन लेफ्ट अगर आप देना चाहें तो वो दे सकते हैं हम। तो यहाँ पे मैं इसको थर्टी परसेंट दे देता हूँ और मार्जिन टॉप मैं इसको दे देता हूँ वन परसेंट, ताकि उस तरह शो। मैं एक ही दफ़ा आपको जो है वो रिजल्ट शो करवाऊँगा आफ्टर द coding, मतलब कि एक मैं अगर वहाँ पर प्रॉपरली जो प्रॉपर्टीज़ असाइन होने के बाद जो है फाइनलाइज फॉर्म के अंदर एक मैं आ, कह लें कि रिजल्ट शो करवाऊँगा, आपको दिखाऊंगा फॉर्म के अंदर अपने जो ब्राउज़र के अंदर है। तो आप पैरा वन को प्रॉपर्टीज़ देते हैं, तो आप पैरा वन को प्रॉपर्टीज़ देते हैं, आ, इसको मैं दे देता हूँ मार्जिन टॉप दे देता हूँ वन परसेंट और मार्जिन लेफ्ट मैं दे देता हूँ वन परसेंट दे देता हूँ। और इसके अलावा मैंने इसको भी मैं फ्लोट लेफ्ट कर देता हूँ और कलर मैंने असाइन करना है इसको, जो बेसिकली कलर है टेक्स्ट का कलर मैंने रखना है वो रखना है six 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 five B double five semi colon. उसके बाद आप पैडिंग में दे देता हूँ, पैडिंग की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि पैडिंग भी बीच में इंक्लूडिंग है थोड़ी सी। पैडिंग बॉटम में कर देता हूँ इसको टेन पिक्सल। और अब मैं जो लास्ट में जो मेरे पास एक रह गया है सेक्शन, वो रह गई है हमारे पास इमेज, बैकग्राउंड इमेज। तो वहाँ पे वापस अपनी HTML file में जाते हैं, इसको कॉपी करते हैं, देन यहाँ पर लाकर पेस्ट करते हैं। अब इसको CSS प्रॉपर्टीज़ देते हैं। CSS प्रॉपर्टीज़ देने के लिए सबसे पहले मैं इसकी हाइट जो है वो या विड्थ आप कर दें, विड्थ जो है मैं हंड्रेड परसेंट, हाइट जो है मैं हंड्रेड वी एच कर देता हूँ। परसेंटेज में नहीं दे रहा, वी एच में नहीं कर दिया। तो अब इसको आप जब रीलोड करेंगे यहाँ पर, so let's check out और रिजल्ट now कि हमारे पास क्या शो होता है। हमने जब प्रॉपर्टीज़ दी हैं, जो हमने ये सेक्शन बनाया है ये वाला, हमारे पास क्या रिजल्ट आता है। Let's see, so you can see this guys, got it. हमें एग्जैक्टली उसी पॉइंट के ऊपर उसी तरह बैकग्राउंड कलर, font family अगर आप इसका चेंज करना चाहें तो मैं यही कॉपी कर लेता हूँ पैराग्राफ के लिए। मैंने ये इंक्लूड करना आपको बताया था कि एक font family किस तरह इंक्लूड करते हैं। चलें ये इसको मैं थोड़ा सा बोल्ड भी कर देता हूँ, फॉन्ट स्टाइल कर लेते हैं, बोल्ड कर लेते हैं, सेव कर लें फाइल। और ओबीसी बात है वो बोल्ड इस वजह से नहीं हो रहा क्योंकि उसकी जो अपनी इसके अंदर जो बिल्ट इन प्रॉपर्टीज़ हैं वो ऑलरेडी इम्प्लीमेंटेड है। तो font style I think so इसकी font weight, this is I think so, this is, I am sorry by mistakenly, this is the accurate property, not this is the font style में जो उनसे हमारे पास इटैलिक होता है। अभी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ फॉन्ट स्टाइल में हमारे पास क्या क्या होता है। इटैलिक होता है, इनहेरिट होता है और इनिशियल होता है। फॉन्ट स्टाइल के अंदर फॉन्ट वेट के थ्रू हम इसको बोल्ड कर सकते हैं। सो लेट्स सी बोल्ड हुआ कि नहीं, वो देख सकेंगे आप, बोल्ड हो चुका है वहाँ पर। सो, उसके बाद अब हमारे पास जो सेक्शन आ जाता है वो सेक्शन है ये वाला गैलरी का सेक्शन।
राइट गाइस, गैलरी के सेक्शन में मैंने क्या करूँगा कि इसको कंप्लीट, मतलब आप ये देखें 1 2 3 4 5 6 7 8, मतलब ये हमारे पास 12 div's हैं और उसके अंदर इमेज है एक फ्रेम की फॉर्म में, और ये होवर के ऊपर इस तरह का क्विक रिव्यू का या क्विक, क्विक व्यू का हमारे पास एक, अ, कह लें कि एक्शन परफॉर्म होता है या इवेंट परफॉर्म होता है। उसके बाद हमारे पास ये, अ, टेक्स्ट है एक, यहाँ पर इसका कलर चेंज है और ये भी एक पैराग्राफ है और इसका भी कलर चेंज है। सो लेट्स स्टार्ट दिस। और जो डिस्प्ले फ्लेक्स की मैं बात कर रहा था, अगर हमें यहाँ पे ज़रूरत पड़ी तो वो भी हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं display flex. So let's see from the beginning, मतलब हम देखते हैं कि अब हमारे पास आगे क्या ऑप्शन आती है। अ, ले-, अगर मैं जाऊँ अपनी मेन फाइल के अंदर तो ये हमारे पास सेक्शन क्लोज हो रहा है और ये क्या क्लोज हो रहा है हमारे पास। इसको थोड़ा सा इस तरह कर देते हैं ताकि हमें राइट साइड, अगर आप यहाँ कमेंट कर दें राइट साइड एंड्स, ताकि प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। उसकी वजह ये है कि अगर हमें, अ, ये इस तरह, अब ये एक और प्रॉब्लम आई, ये div extra I think so. अब ये डिव कौन सी है, div's का इशू आ जाएगा। ये कंटेनर की एक डिव एक्स्ट्रा है, yes this one is extra one, ये एक्स्ट्रा। ये एक प्रॉब्लम होती है बार बार के div's की जो इश्यूज हैं वो देखकर प्रॉपर तरीके से काम करना काफ़ी डिफिकल्ट होता है। मतलब आप ये देख लें कि कंटेनर की हमारे पास ये क्लास है क्योंकि हम कंटेनर में ही काम कर रहे हैं, और लेफ्ट साइड की आप डिव देख लें ये क्लोज हो रही है। तो इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि कमेंटिंग करना बहुत ज़रूरी है ताकि कल मतलब जो आपको प्रॉब्लम है वो ना हो। अब एक सेक्शन हमारे पास क्रिएट हो चुका है और सेक्शन जो है वो एंड हो चुका है। यहाँ पे आप ये कह लें कि राइट कोई भी कमेंट कर दें, right side, uh, one section, sorry this one, one section ends here, आप ये इस तरह कर सकते हैं। उसके बाद <coughs> सॉरी, uh, मैं एक और डिव क्रिएट करता हूँ फॉर गैलरी, जो मैंने आपको बताया गैलरी जो मैंने दिखाई है उसके अंदर हमारे पास मल्टीपल div's हैं बॉक्स की फॉर्म में, तो हम वहाँ पर क्या क्या यूज़ करेंगे। सो मैं ये यूज़ कर लेता हूँ कि इसको मैं नाम देता हूँ सेक्शन 2 का और इसको क्लोज करते हैं। और इसके बाद मैं इसमें एक डिफाइन कर देता हूँ, एच टू डिफाइन कर देता हूँ, हेडिंग 2 बेसिकली हेडिंग 2। हेडिंग्स कितनी फॉर्म्स की होती हैं मैंने अपने प्रीवियस tutorial में बताया था आप लोगों को। फ्रॉम दी गैलरी आप कुछ भी लिख सकते हैं, it's completely up to you guys कि आप, अ, पोर्ट, अ, फोटो सेक्शन भी कह सकते हैं इसको, या आप, अ, इमेजेस सेक्शन भी कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं आप इसको। अ, उसके बाद एच आर का टैग मैं यूज़ करूँगा। एच आर का टैग किस यूज़ होता है मैं अभी मतलब आपको बताऊँगा। एच आर का टैग मतलब बेसिकली होता क्या है हमारे पास। उसके बाद मैंने फिर अगर जो मेन सेक्शन है वो अब स्टार्ट होने लगा। मेन सेक्शन हमारे पास है गैलरी का सेक्शन, जंक गैलरी हम डिक्लेयर करेंगे। अगर मैं इसको <clears throat> स्मॉल जी कर लेते हैं और इस डिव को भी यहाँ पे क्लोज कर लेते हैं। राइट गाइस, सो इसमें थोड़ी स्पेस क्रिएट कर लें ताकि development करने में या आपको कोई कोड करने में इशू ना हो, और डिव को ताकि इजीली आप जो है आइडेंटिफाई कर सके ओपनिंग और क्लोजिंग टैग के अंदर। और आप ये कह लें कि सबसे पहले तो मैं यहाँ पर ये करता हूँ कि डिव क्लास गैलरी वन, एक और मैं डिव क्लास करता हूँ गैलरी वन की, फॉर स्पेसिफिकली वो बॉक्स जो हैं, और इसके अंदर जो अब जाता हूँ मैं यहाँ पे क्या क्या डिफाइन है, एक इमेज है, इमेज के अंदर एक टेक्स्ट हमारे पास ये है और एक डॉलर की फॉर्म में एक क्विक व्यू है हमारे पास। सो, सबसे पहले तो मैं इमेज यूज़ करता हूँ, सोर्स यूज़ करता हूँ। सोर्स में सबसे पहले तो अगर कोई भी यहाँ पर हमारे पास क्या है, फ़िश आ रही है हमारे पास, तो let's see ये हमारे पास जो मैंने मल्टीपल इमेजेस यहाँ पे रखी हुई हैं, इसके अंदर से हमारे पास कौन सी इमेज जो है सबसे पहले आ रही है। सो, अगर मैं इस पर क्लिक करूँ, यहाँ पर इमेज यही वाली एग्जैक्टली यही फ़िश है, तो ये विड्थ में थोड़ी और हाइट में भी काफ़ी बड़ी इमेज है, इसको हम थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे। कौन सी इमेज है, 195, वेयर is go now, 195 now this one. तो इसको रीनेम कर लें आप, कॉपी करें और यहाँ पर आएँ 195 डॉट जे पी जी, उसके बाद आप यहाँ पे स्केप कर लें। उसके बाद आप इसको क्लास दे दें जी वन, और उसके बाद हमारे पास क्या था, दो पैराग्राफ्स थे बेसिकली, नीचे पैराग्राफ हम यूज़ कर लेते हैं, सॉरी पैराग्राफ एक और यूज़ कर लेते हैं, और मैं यहीं पे ही जाता हूँ, ये टेक्स्ट कॉपी करता हूँ, आप यहाँ से कॉपी कर लें, यहाँ के पेस्ट कर दें, ये कॉपी कर लें और यहाँ पर आकर इसको पेस्ट कर लें। उसके बाद जो है मैं आल्सो एक और इसकी डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ के लिए पैराग्राफ की क्लास डिफाइन कर देता हूँ, इसको अलग प्रॉपर्टीज़ के लिए क्लास अलग से डिफाइन कर देता हूँ। तो पैराग्राफ यहाँ पर टू कर दें ताकि वो डिफ्रेंसिएशन क्रिएट हो सके। तो सबसे पहले तो चलते हैं, अब वो भी सी बात है कि हमने एक जो सेक्शन बनाया वो गैलरी का सेक्शन बनाया है, तो सेक्शन टू को जो हमने प्रॉपर्टीज़ देनी है, सेक्शन टू में हमारे पास एच आर भी है, हेडिंग भी है, उसके बाद जाकर हमारे पास जो है गैलरी स्टार्ट होती है। तो अगर हम CSS में जाएं अपनी CSS फाइल में, तो मैं अगर यहाँ कमेंटिंग कर दूँ सेक्शन टू के नाम से, सेक्शन टू एंड्स here, अब यहाँ पर इस तरह जाएं, अगर आप हम इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पेस्ट करते हैं और सेक्शन टू को मगर मैं अगर प्रॉपर्टीज़ देना चाहूँ तो सबसे पहले तो विड्थ इसकी मैं हंड्रेड परसेंट रखूँगा। उसके बाद बैकग्राउंड कलर जो मैं इसका रखता हूँ वो है hash F nine F seven and F five. So exactly I think यही हो जो मुझे अभी तक हेक्सा याद है। बैकग्राउंड कलर जो हमने बैकग्राउंड कलर जो था जो हमने रखना है उसकी गैलरी सेक्शन में। उसके बाद हमारे पास अगर मैं हाइट दे दूँ इसको मैं 200 वी एच की। उसके बाद मैं क्लियर बोथ कर देता हूँ। क्लियर बोथ किस लिए यूज़ होता है गाइस वो मैं अभी आपको बताता हूँ। क्लियर बोथ मतलब ये होता है कि ऊपर वाली डिव और नीचे वाली डिव में जो आप ये कहें कि collapse in a form of collapse कह सकते हैं, कोलैप्स, या फिर आप ये कह सकते हैं कि जो प्रॉब्लम्स है या इश्यूज हैं वो इस उन आपस की दोनों div's को रिजॉल्व कर दे ताकि वो मिक्सअप ना हो। एक जैसे ये सेक्शन है हमारे पास और ये सेक्शन टू है हमारे पास, आपस में ये जो है मतलब इन दोनों की जो प्रॉपर्टीज़ हैं उसमें कोई इशू ना आए और div's में कोई इशू ना आए, तो इसलिए क्लियर की प्रॉपर्टी जो है हम यूज़ करते हैं। क्लियर बोथ का मतलब ये है हमारे पास। आफ्टर दिस के उसके बाद मैं मैंने पैडिंग दे देता हूँ मैं इसको padding one pixel and after now उसके बाद हमारे पास एक एच टू है तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। हेडिंग टू है, सिलेक्टर यूज़ किया। हेडिंग टू को मैंने font family अगर मैं देना चाहूँ तो मैं यही दे देता हूँ। आप पे है गाइस कि आप कौन सी font family यूज़ करते हैं। मैंने आपको बताया था कि फ़ॉन्ट वेट मैं रख देता हूँ इसको हंड्रेड, और फ़ॉन्ट वेट अगर हंड्रेड से लेकर नाइन हंड्रेड तक भी रख सकते हैं। एक तो बिल्ट इन बाय डिफ़ॉल्ट है, बोल्ड और बोल्डर, ये बाय डिफ़ॉल्ट CSS प्रॉपर्टीज़ हैं। और ये जो है ये असाइनिंग प्रॉपर्टीज़ हैं, मतलब जो हमारे पास हमें CSS में वेटिंग के बारे में बताया गया पता है वो यही है कि अगर हम फॉन्ट वेट हंड्रेड से लेकर नाइन हंड्रेड तक रख सकते हैं तो उसका में क्या डिफरेंस है। सो टेक्स्ट अलाइन अगर मैं करूं, सेंटर कर लें, मार्जिन टॉप।